बिस्मिल्लाहिरामार्यराहीम असलाम अलेकम दोस्तों मैं हूँ फ्यान सारी दोस्तों आज हम बना रहें बेबी फूड जिससे बच्छे हैल्दी होंगे मोटे होंगे दमाग की नच्चनवा भी होगी और खूंड की कमी को भी इन्शाला पूरा करेगी है पिछली वीडियो ब यहां हमारे पास हैं पांच ही बदाम पांच खजूरे थी पांच ही बदाम लेंगे इनको हमने धोली है ड्राइफूट जब इस्तमाल करें उससे पहले एक मरतबा इससे अच्छे दीके से पानी से धोलें और इसे हम विगोकर रखेंगे रात बर या कम असकम 6 गंटे 6 बदाम का इस्तमाल दमागी ग्रोध के लिए बहुत ज़्या जरूरी होता है या आप बच्चों के डेली रूटीन में जरूर यूज क्या करें तो इसको हमने अब धोले ना है बिसमिलार मानु रहीं तो इसको बॉल में निकाल लेंगे और एक खरोट डालेंगे इसकंदर क खरोट का इस्तमाल भी तमागी नशनवा के लिए होता है तमागी क्रोध होती है और बच्चे बहुत ही मशा जहीन हो जाएंगे इसके खाने से दो केले लेंगे यह पके वाले केले हैं जरा हार ना हो और इसको भी काड़ लेंगे और यहां हमारे पास बिसक्रस है यह सूप तो ये है छे माँ से बड़े बचों के लिए छे माँ के बचों का आप दें और उससे बड़ी उमर के कोई भी बचा इससे इस्तमाल कर सकता है इसके अंदर कैल्शियम है परोटीन है और दूसरे एहम चीजे जो बचों की करोध के लिए बहुत ज्याद जूरी है तो आप इसे दोस्तों आपको आज की वीडियो पसंदे वीडियो पसंदे वीडियो को लाइक किजिएगा और कोई भी सवाल हो इसमें के मतलीक आप पूशेगा इसको आपको जवाब जूरू मिलेगा तो अब दीजिए फ्याद अनसारी को इजाजत अल्ला हाफीज